नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा की उत्तर कुंजी की। संस्कृत की उत्तर कुंजी मैं अपलोड ही कर चुका हूं और इस वीडियो में बात करेंगे mathematics की उत्तर कुंजी की। तो आइए शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले एक बात और, जो नए व्यूअर हैं या नए मित्र हैं जिन्होंने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले आप लोग इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप लोगों को भी इसी तरीके की अपडेट्स मिलती रहें। और जो मित्र पहले ही सब्सक्राइब कर चुके हैं वो लोग इस वीडियो को लाइक कर दें। सबसे पहला प्रश्न देखते हैं, 91 किसी आयताकार खेत का विकर्ण 17 मीटर है, परिमाप 46 मीटर, तो खेत का क्षेत्रफल कितना होगा? तो यहाँ पर खेत का जो क्षेत्रफल है वो 120 होगा। पाइथागोरस प्रमेय लगा दीजिए। विकर्ण जो है वो 17 यानी कि कर्ण हो जाएगा और जो दूसरी भुजा है वो 15 और 8 23, तो 15 के स्क्वायर 8 का स्क्वायर बराबर होगा 17 का स्क्वायर दो सौ नवासी के। इसके बाद में बानवे नंबर क्वेश्चन है, टू की पावर माइनस नाइन का होल स्क्वायर माइनस नाइन, जब इसको आप लोग सॉल्व करेंगे तो जो संख्या मिलेगी वो ए बी और सी, यानी वो अभाज्य संख्या होगी। दो अभाज्य संख्या होती ही है और सम संख्या है दो, वो भी सही है, और दो का गुणक, तो ए बी सी इसका चौथा विकल्प सही हो जाएगा। इसके बाद में जो अगला प्रश्न है, कौन सा कथन सही है? एक भाज्य संख्या विषम भी हो सकती है, तो ये भी बात सही है कि जैसे 21 है, 21 को मान लीजिए तो 21 भाज्य संख्या भी है और विषम भी है, 93 नंबर हो गया। एक बहुभुज के अंतः कोणों एवं बाह्य कोणों का जो अंतर है वो 60 डिग्री है, तो बहुभुज में के कोणों की संख्या तो ये 6 हो जाएगा। इसका आंसर नंबर 2, 6 भुजाएं होंगी। एक सरल रेखा पर बहुत सारे बिंदु हो सकते हैं, तो 95 का चौथा असंख्य। फिर एक पाइथागोरस त्रिक ज्ञात कीजिए जिसकी सबसे छोटी संख्या 8 है, तो 8 का स्क्वायर अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था, जो पहला वाला क्वेश्चन था वो इसी पे डिपेंड था, 17 के स्क्वायर बराबर 15 के स्क्वायर प्लस 8 का स्क्वायर, ये वाला क्वेश्चन जो था ये वाला, इस पे वो पूरा पूरा फॉलो कर रहा है। ये 17 के स्क्वायर बराबर 15 के स्क्वायर 8 के स्क्वायर, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, इसका आंसर जो एक सौ बीस आया था, इस पे भी वही क्वेश्चन ये नीचे आ गया, पंद्रह आठ और बीस, ये पाइथागोरस को सिद्ध करता है। अगला जो प्रश्न है, जेड का मान ज्ञात कीजिए यदि संख्या इकतालीस सात जेड और आठ है तो नौ से विभाज्य, तो सात आएगा। मैथ अच्छी खासी मैथ आई थी और मैथ जो आई थी ये मैथ वालों के लिए आई थी, जिनको मैथ आती है उन्होंने तो किया, जिनको मैथ नहीं आती है तो वो नहीं कर पाए हैं। और फिर अगला जो क्वेश्चन है कि इक्कीस साठ के बराबर दो की पावर ए गुणे तीन की पावर बी और फाइव की पावर सी, जब आप लोग इसको हल करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा इक्यासी बटे चालीस, नाइन्टी एट का दो, ये हो जाएगा। पार्श्व आकृति ज्ञात करें एक्स का मान, तो बहुत ही, ये तो बहुत ही आसान था। ये टू का क्यूब आठ है, तीन का क्यूब यहाँ पे लिखा हुआ है, चार का क्यूब यहाँ पे लिखा हुआ है, चार चौक सोलह चौक चौंसठ, और एक का क्यूब एक ही होता है, तो नाइन्टी नाइन का ये वन हो जाएगा। इसके बाद में जो अगला क्वेश्चन है, किसी बंटन का बहुलक ज्ञात किया जा सकता है आवृत्ति बहुभुज के द्वारा।
ये वाला, और सौ का तीसरा। इसके बाद में एक आयत की लंबाई में साठ प्रतिशत की वृद्धि करने पर और उसकी चौड़ाई में कितने प्रतिशत की कमी करनी होगी जिससे आयत का क्षेत्रफल ना बदले, तो इसका जो आंसर आएगा वो सैंतीस दशमलव पाँच, इनको मान के लगाया जाता है इन सवालों को। इसके बाद में जो अगला प्रश्न है, एक घन का आयतन संख्यात्मक रूप से उसकी बहुभुज की लंबाई के योग के बराबर है, घन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल वर्ग इकाई में है। तो ये काफ़ी विश्लेषणात्मक प्रश्न था और इसका जो आंसर है ये हो सकता है सेवेंटी टू। इसका तो आंसर आपको देखना होगा और इसके आंसर से मैं संतुष्ट नहीं हूँ, मैं अभी आपको कमेंट बॉक्स में जो इसका सही आंसर है वो बता दूंगा। अगला क्वेश्चन है, 2018 में अमित का वेतन एक सौ छब्बीस, एक लाख छब्बीस हज़ार पाँच सौ है। 2016 में उसका वेतन दस प्रतिशत बढ़ा था और फिर पंद्रह प्रतिशत बढ़ा और अब उसका एक लाख छब्बीस हज़ार पाँच सौ, तो कैसे होगा? तो एक लाख छब्बीस पाँच सौ के नीचे आप एक सौ दस गुणते एक सौ पंद्रह कर देंगे, सॉल्व करेंगे तो आपका ये एक लाख रुपए आ जाएगा। इसका आप आंसर जो है वो सी सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का महत्तम समापवर्तक लघुत्तम समापवर्तक कितना है? एक संख्या अड़तालीस है तो दूसरी संख्या कितनी होगी? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, बहुत ही रिपीटेड क्वेश्चन है और ये अक्सर पूछा जाता है। महत्तम समापवर्तक गुणते लघुत्तम समापवर्तक बराबर दूसरी संख्या गुणते पहली संख्या, तो इसमें करना कुछ नहीं है, छः गुणे चार सौ बत्तीस बटे अड़तालीस करना है, ऐसे ऐसे, ये आ गया आपका चौवन। एक सौ पांचवा प्रश्न देख लीजिए, किसी महीने का तीसरा शुक्रवार सोलहवीं तारीख को पड़ता है। इस तरीके से यानी कि चार माप जैसे दिया ना मैंने बताया अभी आपसे, ए बी सी और डी, तो ये बी है, ए बी सी एक त्रिभुज बना, फिर बी सी डी एक त्रिभुज बना, दो हो गया, फिर सी डी ए आपसे तीसरे त्रिभुज त्रिभुज बना, फिर डी ए बी एक और बना। तो इस तरीके से चार त्रिभुज आपके बन जाएंगे तीन तीन मापों से। अगला जो प्रश्न है, एक भिन्न का हर अंश के दो गुने से एक अधिक है, अंश में जोड़ने पर इसका आंसर चार बटे नौ हो जाएगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन आया था ये। अगला क्वेश्चन आ गया, सरल कीजिए, तो इसको सरल करने पर मिलेगा आपको माइनस पाँच। फिर अगला है, यदि मासा ए आठ बराबर चार हो, लासा इतना चौबीस हो दो संख्याओं का, तो ए का मान क्या होगा? तो ए का मान होगा बारह। आप यहाँ पर बारह देखेंगे, बारह और आठ, तो आठ त्रिक चौबीस लघुत्तम हो जाएगा आपका चौबीस, तो बारह बिल्कुल इसमें फिट बैठ रहा है। अगर इसमें बारह है तो आठ का इसमें चार, दोनों चार इसमें भी कॉमन, चार इसमें भी कॉमन है, तो सिंपल से इसकी बारह होगा। एक कमरे की लंबाई दस प्रतिशत घटाई गई, चौड़ाई बीस प्रतिशत घटाई गई, ऊंचाई पाँच प्रतिशत बढ़ा दी गई, तो इस कमरे के आयतन में परिवर्तन तो ये आएगा चौबीस दशमलव चार। जब इसको सॉल्व करेंगे आप तो चौबीस दशमलव चार इसमें मान करके लगाया जाता है।
किसी कमरे के पंद्रह मीटर, पंद्रह दशमलव सत्रह, पंद्रह मीटर सत्रह सेंटीमीटर लंबा, नौ मीटर दो सेंटीमीटर चौड़ा फर्श है, उसमें वर्गाकार टाइल लगानी है। तो जब इसको आप सॉल्व करेंगे तो इसका आ जाएगा आठ सौ इकतालीस। काफ़ी कठिन क्वेश्चन था ये। गुणनफल में इकाई का अंक, तो तीन के जब करेंगे, तीन त्रिक नौ त्रिक सत्ताईस, तो ये आपका आ जाएगा सात। और काफ़ी कुछ तो ट्रिक के हिसाब से क्वेश्चन पूछे गए थे। यदि एक भिन्न के अंश को बीस प्रतिशत और उसके हर को पच्चीस प्रतिशत बढ़ा दिया जाए तो भिन्न तीन बटे पाँच हो जाती है। तो मूल भिन्न क्या है? तो मूल भिन्न है आपकी पाँच बटे आठ। इसको देख लीजिए चाय लगा के, पाँच बटे आठ है तो इसमें बीस प्रतिशत आप बढ़ाएंगे, पाँच का बीस प्रतिशत हो जाएगा छः, और नीचे लिखा है कि पच्चीस प्रतिशत हर बढ़ाया जाता है तो छः बटे दस हो जाएगा। आठ का बीस प्रतिशत, आठ में जब पच्चीस प्रतिशत बढ़ाएंगे तो दो बढ़ जाएगा तो दस हो जाएगा, तो आपका आ गया छः बटे दस। अब इसको आप काटेंगे तो ये तीन आ जाएगा, दो तीन छः, दो पंचे दस, तीन बटे पाँच, ये हो गया तीन बटे पाँच। इसलिए जो आपका आंसर है वो पहला सही हो जाएगा पाँच बटे आठ। अब अगला जो क्वेश्चन है, आठ से भाज्य होने वाली संख्या कौन सी, आप हल करेंगे, आठ का भाग इसमें भी चला जाएगा, आठ का भाग इसमें भी चला जाएगा, तो आंसर तीसरा सही हो जाएगा, फर्स्ट और थर्ड। एक सौ सोलहवां क्वेश्चन देख लीजिए, एक त्रिभुजाकार प्रिज्म में कितने शीर्ष होते हैं? तो ये लीजिए मैंने बना दिया आपका प्रिज्म, ये प्रिज्म बना, तो इसमें एक कोना ये हुआ, दो कोना ये हुआ, तीन कोना ये हुआ, चौथा कोना ये हुआ। तो इस तरीके से आपका एक प्रिज्म में ये देखिए ये बन गया, एक प्रिज्म में कुल मिलाकर के चार कोने होते हैं। अगला क्वेश्चन है, दस रुपए के छह केला लिया, छह रुपए में चार केला भेज दिया, कितना हानि हुई? दस प्रतिशत की हानि हो जाएगी, सबको सॉल्व करिएगा। एक ग्राम कितने किलोग्राम के बराबर होता है? तो दो विकल्प सही है इसका, एक तो एक बटे एक हज़ार, चूंकि एक किलोग्राम में एक हज़ार ग्राम होता है, और उसको आप इस तरीके से भी लिख सकते हैं, तो ए और बी दूसरा विकल्प सही है। दशमलव जीरो एक को प्रतिशत के रूप में लिखने पर क्या होगा? Point zero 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 one, तो तीन जीरो और वन, तो ये इस तरीके से ये हो जाएगा ए डी, और तीसरा विकल्प सही हो जाएगा। एक सौ बीसवां लास्ट क्वेश्चन है, यदि दो संख्याओं का अंतर और गुणनफल क्रमशः पाँच और छत्तीस हो तो उनके व्युत्क्रमों का अंतर कितना होगा? तो व्युत्क्रमों का जो अंतर होगा वो पाँच बटे छत्तीस हो जाएगा। मैं बता दे रहा हूँ आपको संख्याएं कौन कौन सी हैं। संख्याएं हैं नौ और चार, तो जब दो संख्याओं का अंतर किया है तो नौ में चार घटाए तो पाँच आ गया है, जब गुणनफल कर दिया है तो छत्तीस आ गया है। ये देख लीजिए पूरा मैच कर रहा है। तो आप उनके व्युत्क्रम तो एक बटे नौ गुणते एक बटे चार करेंगे, आपका आंसर ये आ जाएगा एक बटे नौ माइनस एक बटे चार, तो ये अंतर आ जाएगा पाँच बटे छत्तीस, तो एक सौ बीसवें का चौथा आंसर सही हो जाएगा। तो दोस्तों ये हो गई आपकी मैथ की उत्तर कुंजी। हो सकता है किसी सवाल में कोई त्रुटि भी रह गई हो, कोशिश तो की गई है कोई त्रुटि ना रहे। और अभी मैं थोड़ी देर में आपकी पूरी उत्तर कुंजी अपलोड कर दूंगा। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दें, जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया सब्सक्राइब कर लें। और टारगेट विद P S Parihar का ऐप भी लॉन्च हो गया है, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं ऐप की लिंक भी दे दूंगा, आप वहां से चाहें तो P C S, U P triple S C, C T E T इत्यादि की अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज में भाग ले सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।